हेल्लो स्टुडेंट्स तो आज किस भीयों में अग्यां सीखने वाले चेप्टर नबर टू कंटिनिटी ये चेप्टर का सेकेंड ये होने वाला है और इसका एक वुल्य अप्लोड हो चुका है जिसकी लिंक में डिस्क्योशन में दे दूगा वो चेक आट जरूर कीजेगा उस वीडियो में मैंने क्या एक्स्प्रेंग किया हुआ है उस वीडियो में जो सॉल्ल कराया थे समस वो कोशन नमबर 13, 14, 15 ये तीन समस सॉल्ल कराया थे जो जरू चेक आट कीजेगा बहुत खास समस है बात करता हो आज के सुडियों की तो आज मैं और नेक्स्ट लेवल के सॉल्ल कराना हो जो हुआ के रिलेटेट फाइंड़ वेल्यॉ अब के इसमें जो के की वेल्यू करने के लिए पूशी जाती इस चेप्तर में वह आज इस वीडियो में सॉल्ल कराऊंगा तो वीडियो स्वान में आए तो आज या जरू कीजेगा और चैनल प्हली पार आरहा वह क्या है continuous है वन्ना हमें already find out करना रहता था कि continue से कर देखें इस stat के sums में already given होगा कि यह function क्या है continuous है और हमें find out क्या करना है k की value तो देखिए sums के रहे solve होगा fx is equal to करके दिया हुआ है 2x square minus x minus 1 upon x minus 1 तो देखिए का solve कैसे होना है question number 21 fx करके दिया हुआ है sums 2x square minus x minus 1 upon x minus 1 उसे solution क्या possible है तो यहां पर हमको factorial का solution करना रहेगा 2 into 1 first और last का into करना है 2 into 1 कितना आएगा 2 आएगा और middle में कितना digit है कुछ नहीं तो एक तो होते है न और PC का sign देखने का minus करने पर 1 आना चाहिए इसका मतलब क्या हुआ इंटू करने पर 2 आना चाहिए और minus करने पर 1 आना चाहिए तो 2 into 1 यह दो फेक्टर होगी यह चोंगे कि 2 into 1 करने पर 2 भी आएगा और 2 minus 1 करने पर 1 भी आएगा तो यह 2 और 1 यूज किया जाएगा तो क्या करना है first और last situation return down कर दिना है 2x square minus 1 और middle में जाब minus x था उसकी जाएगा 2 और 1 तो क्या होगा first minus तो minus ले लेना है minus 2x और second में क्या sign आएगा मैं minus करने पर चाहिए ना तो already 1 minus आच चुका है तो second opposite plus आएगा plus 1x यह हो गया 2 और 1 का use upon में तो upon में कोई solution करने की जो भी यह लिखा जाएगा x minus 1 आपके आपना चाहिए हमें आपड तो यहां पर देखिएगा 2x square minus 2x इन दोन में हमें common लेना बढ़ेगा तो common क्या आएगा 2x आएगा तो यहाद 2x common निकलने का बाद 2x square में से 2x निकलने का बाद x बचेगा minus तो minus 2x में से 2x common गया तो क्या बचेगा only 1 second दो के अंदर common देखिए plus x minus 1 common कुछ ही है तो plus 1 तो common आएगा तो plus 1 common लेने से कुछ ही चेंजिस होगा यह क्या हो गया क्ट हो गया तो क्या बचा 2x plus 1 ओके तो fx बराबर अभी तना function बचा है अब हम value रख देंगे कि x is equal to जो भी कहा गया यहाँ पर यहाँ पर कहा गया है x is equal to 1 क्या बुला कि x is equal to 1 तो हमें x की value क्या रख देना है यह पर 1 रख देना है तो 2 x is equal to 1 plus 1 2 x is equal to 2 plus 1 आंसर कितना हो गया x is equal to 3 हो गया राइट ना अब देखेगा यह एक equation का answer finite किया इसका value कितना है 3 आया और अब देखेगा second equation दिया गया है तो second equation दिया गया है यहाँ पर k plus 2 इस second equation हो मैं finite क्या करने value k की finite करने तो मैं यहीं लिख देता हूं second equation है fx is equal to k plus 2 अब क्या करना है कि already fx का answer आ चुगा कितना है 3 तो वही fx का value देना बोले क्यों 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 क्या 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 गया है continuous है मलब दोनों का answer क्या रहेंगे sam ही रहेंगे तो जो इसका fx का answer आया 3 तो उसका भी fx का answer कितना आएगा 3 ही आएगा तो fx की जगह में 3 random करने है जो हमारा answer आया is equal to k plus 2 अब solution हो जाएगा plus का 2 इससाड़ आएगा तो क्या हो जाएगा minus हो जाएगा 3 minus 2 तो 3 minus 2 करने पड़े क्या एगा 1 तो 1 बराबर k तो k की value क्या हो गई 1 यह हो गया हमारा solution तो ऐसा solution करना रहेंगा और यह को given होगा sums में कि continuous और continuous है कि discontinuous और continuous ही होता है जो answer होता है first का वो ही second में use कर लेना होता है एक को sumset इस करते है वीडियो संग में आदो से like जरू कीजिएगा बात का तो question number 22 यहाँ पे भी लिखा गया है for what value of k the function is continuous at x is equal to 4 तो same sum से देखेगा f is usable to क्या दिया गया है x square minus x minus 12 divided में x minus 4 यह भी तो इसके solution के लिए मैं factorial का use करना चाहिए तो 1 and 12 तो 12 ही होगा minus करने पर कितना चाहिए मैं 1 चाहिए तो 12 का factor होगा 4 into 3 4 into 3 करने पर 12 आता है और 4 में से 3 less करने पर 1 आता है तो 4 और 3 कर लिस करेंगे तो क्या करेंगे x square first and to same first minus to minus sign लिखेंगे पहले बड़ी digit लिखी जाएगी 4x अब हमें minus करने पचे ही राइट ना तो second first minus है तो second क्या आएगा plus आएगा plus 3x minus 12 अब और में same to same कोई चीजिस नही x minus 4 अब पर क्या करने है first two digit में common तो x square minus 4x common क्या आएगा x आएगा तो क्या बचा X-4 सेकंड डो डिजिट में common कियागा 3 X-12 तो डिजिट में common आएगा 3 आएगा प्लस तो प्लस है प्लस 3 common आजाएगा तो क्या बचेगा यहां पर X बचेगा और 12 में 3 का कितने पर time जाता है 4 time X-4 आप उन में कोई चींज़ नहीं है X-4 सेकंड तो 7 अब क्या करना जो new pair बना X प्लस 3 और जो 2 time है X-4 वो one time ही दिना है X-4 अब बचान में भी X-4 अब कुछ न कुछ तो कट हो गए यह X-4 यह प्लस 3 यह हो गया कट अब जो बचा X-3 यह मारा function बचा है आपको solution नहीं करना direct value रख देना X is equal to क्या कहा गया था X is equal to कहा गया था 4 continuous at X is equal to 4 तो X की value कितना रखना है इस function में 4 रख देना राइट ना तो 4 प्लस 3 कितना answer आए 7 Fx is equal to 7 यह हमारा answer first equation आप देखिए K की value फइलिट करने के लिए second equation दिया गया है 2K minus 3 तो क्या करना है यहापे देखिएगा solution कि Fx is equal to second दिया गया 2K minus 3 तो यहाँ कहा हो गया continuous है इसका मतलब जो first equation का answer आया न वही second का भी answer होगा तो यह जो 7 answer आया तो Fx is equal to 7 ही रख देना वही हमारा answer है is equal to 2K minus 3 अब simple सा solution करना है कि minus का 3 is equal to इससेट आयेगा तो plus में हो जाएगा 7 plus 3 is equal to 2K तो यहाँ कहा है 10 10 is equal to 2K अब जो into का 2 है वह दिवैड में आ जाएगा 10 divided 2 तो K is equal to क्या आ जाएगा 5 आ जाएगा 5 का answer हो जाएगा K K is equal to 5 यह होगा हमारा answer तो K वाले sum को solution ऐसे करना है जिसमें हमेशा continuous का ही होगा तो first जो answer आएगा वह ही second देना है और हमें answer ला लेना है तो यह आज से उडियो इहरे पर end करते हैं वीडियो समझ में ऐसे लाइक कीजिए शेर कीजिए चैनल पर पहली बार आए तो उसे subscribe जिरू कीजिएगा और बहुत सरे वीडियो अपलोड होने वाले आपके syllabus related कोई क्यारी हो कोई वीडियो चाहते हो तो comment box में जो लिएगा Thank you मिलते नेक्स वीडियो में